कल से संसद का बजट सत्र शुरू हो रहा है। इससे पहले आज सरकार ने सभी दलों की बैठक बुलाई है। यह सर्वदलीय बैठक संसद भवन के लाइब्रेरी बिल्डिंग में हो रही है। बैठक के जरिए सरकार की कोशिश होगी कि बजट सत्र को सुचारू रूप से चलाया जा सके। इसके बाद कल बजट सत्र के पहले दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का अभिभाषण होगा। इसके बाद सरकार 2022-23 का वार्षिक आर्थिक सर्वेक्षण की रिपोर्ट संसद में पेश करेगी और परसों वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आम बजट पेश करेंगे। Rajeev Ranjan है हमारे साथ इस बारे में ज्यादा बात करने के लिए सीधे राजीव के पास चलते हैं। राजीव, सारा फोकस इस बात पर होगा कि यह सत्र सुचारू रूप से चले और कुछ कामकाज होता नजर आए संसद भवन में।
बिल्कुल आपने सही कहा, बहुत अहम ये जो है सत्र है, इसका इंतजार न केवल सत्ता पक्ष विपक्ष को है बल्कि आम लोगों को ही है। जब बुधवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जब बजट पेश करेंगी तो उसमें सब लोगों की निगाहें होंगी, क्या मिडिल मध्यम वर्ग के लिए उसमें क्या है, बिजनेस के लिए क्या है और आम लोगों के लिए क्या है। उससे पहली बात आपको बता दें कि थोड़ी देर बाद यानी 11 बजे जो Parliament के ठीक पीछे आप देख रहे होंगे जो लाइब्रेरी बिल्डिंग है, वहां सत्ता पक्ष की ओर से बैठक बुलाई गई है आम राय कायम करने के लिए। लेकिन विपक्ष का ये कहना है कि कई सारे मुद्दे हैं जिसको लेकर वो सरकार को घेरेगी। जब बजट का कहना है कि जब बजट देखने के बाद ही जो विपक्ष के नेता है उस पर अपनी राय कायम कर पाएंगे। लेकिन कई सारे मुद्दे हैं जिनको लगता है कि विपक्ष को लगता है कि जो सरकार से जो नाराजगी है वो ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। महंगाई की बात हो, बेरोजगारी की बात हो, चीन को लेकर जो विदेश नीति है उसकी बात हो, बॉर्डर की बात हो, तो ऐसे कई सारे मुद्दे हैं विधायिका और न्यायपालिका के बीच में जिस तरह से एक तनातनी चल रही है, तो ऐसे कई सारे मुद्दे हैं जिसको लेकर विपक्ष जो है सरकार को घेरने की कोशिश करेगी। वहीं सरकार की कोशिश ये होगी कि आम राय बनाए, क्योंकि बजट पास कराना न केवल सरकार की जिम्मेदारी है बल्कि विपक्ष की भी उतनी ही जिम्मेदारी है। जी
राजीव, शुक्रिया आपका।